दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। तो दोस्तों, मैंने गेम थ्योरी की थ्योरेटिकल जो वीडियो थी वो मैंने अपलोड कर दी थी और न्यूमेरिकल्स मैंने नहीं करवाए थे, काफ़ी देर हो गई है उसको, लेकिन अब मैं आपके लिए गेम थ्योरी के न्यूमेरिकल्स की वीडियो भी ले आया हूँ। और गेम थ्योरी के जो न्यूमेरिकल्स हैं वो एक्चुअली में दो पार्ट्स में डिवाइड किए गए हैं, जिसमें दो स्ट्रेटजीज आती हैं, एक है प्योर स्ट्रेटजी और एक है आपकी Mixed strategy. दो पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया है एक्चुअली में। और ये जो दो पार्ट्स है इसके काफ़ी आगे, मतलब ये जो दो स्ट्रेटजीज हैं इनके आगे काफ़ी मेथड्स हैं। प्योर स्ट्रेटजी का तो सिर्फ एक मेथड है, जबकि Mixed strategy के आगे पाँच छः मेथड्स हैं। तो क-, अ, कह लो कि वन बाय वन हर मेथड की वीडियो सेपरेटली आपके पास डलती जाएगी और आप उन videos को अच्छे से समझ सकते हो और गेम थ्योरी का कंसेप्ट आपको अच्छे से डन हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में हम सबसे पहले प्योर स्ट्रेटेजी के क्वेश्चंस को करेंगे और Mixed strategy का सबसे पहला मेथड जिसका नाम है ODDS method, वो हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं प्योर स्ट्रेटेजी क्या है। तो प्योर स्ट्रेटेजी का मतलब होता है when a player uses only and same strategy throughout the game. जब एक, एक प्लेयर ने सिर्फ सेम स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल किया है पूरी गेम के अंदर, तो उस स्ट्रेटेजी को नाम दिया जाता है प्योर स्ट्रेटेजी। और जब हम कॉम्बिनेशन ऑफ स्ट्रेटेजीज का इस्तेमाल करते हैं with the help, uh, with the some probability distribution in our game, then this type of combination of strategy is known as mix strategy. नाम से क्लियर है, pure means only one, only same techno, uh, only same strategy, और मिक्स का मतलब है डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटेजीज का इस्तेमाल करना। तो मीनिंग तो आपको थ्योरेटिकली तो अंडरस्टैंड हो गया, लेकिन जब हम प्रैक्टिकल कंसेप्ट से बात करते हैं तो प्योर स्ट्रेटेजी का मतलब क्या निकल के आता है, when the game has saddle point in it then the game is of pure strategy. Sir ये Saddle point क्या होता है? When the game has saddle point, जब गेम के अंदर Saddle point होगा तो उस गेम को प्योर स्ट्रेटेजी कहा जाएगा। अब ये Saddle point क्या होता है? Saddle point होता है it refers to the position in the pay off matrix. Pay off matrix होता है कि जितना फायदा एक प्लेयर को होगा उतना ही नुकसान दूसरे प्लेयर को होगा, जितना फायदा दूसरे प्लेयर को होगा उतना ही नुकसान एक प्लेयर को होगा। मतलब एक, अगर ए को जितना फायदा हुआ है बी को उतना ही नुकसान होगा, या बी को जितना फायदा हुआ है उतना ही ए को नुकसान होगा। That is called pay off matrix. जब एक पे ऑफ मैट्रिक्स में Maximin वैल्यू Minimax के इक्वल चली जाती है, Maximin वैल्यू Minimax के इक्वल चली जाती है, तो उसको Saddle point कहा जाता है एक प्रैक्टिकल कंसेप्ट में गेम थ्योरी के अंदर। सर ये Maximin और Minimax वैल्यू क्या होती है? एक्चुअली गेम थ्योरी के अंदर Maximin और Minimax का एक प्रिंसिपल भी फॉलो किया जाता है, उसके बारे में भी समझते हैं। तो अभी तक आपने क्या देखा? हमने देखा कि प्योर स्ट्रेटेजी क्या होती है सर, जिसमें Saddle point होता है। Saddle point क्या होता है? वो पे ऑफ मैट्रिक्स में एक ऐसा पॉइंट होता है जिसमें Maximin और Minimax जो पॉइंट होते हैं, वो Minimax और Maximin जो वैल्यूज होती हैं वो बराबर होती हैं। अब Maximin और Minimax principle क्या कहता है? ये प्रिंसिपल आपको ये कहता है कि जो प्लेयर ए है।
जो प्लेयर ए है वो इस अजम्पशन मतलब इस विश से खेलेगा कि जो स्ट्रेटेजी है, मतलब वो इस स्ट्रेटेजी को, मतलब वो कह रहा है कि uses wishes to play that strategy, मतलब प्लेयर ए हमेशा वो वाली स्ट्रेटेजी खेलेगा जिससे उसका जो गेन है, जो प्रॉफिट है, वो इंक्रीज हो जाए। ध्यान से सुनो क्या कहा है कि Maximin Minimax principle आपको ये कहता है कि जो प्लेयर ए है वो हमेशा ये विश करता है कि मैं वो वाली स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल करूं जिससे मेरा जो गेन है वो मैक्सिमाइज हो जाए। और दूसरी तरफ प्लेयर बी है वो सेफली प्ले करता है और वो ध्यान से सोचता है और कहता है या उसकी विश होती है कि मैं उस स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल करूं जिससे मेरे लॉस कम हो जाए। यानी एक प्लेयर हमेशा मैक्सिमाइजिंग मतलब वो सोचता है कि जो मेरा गेन है मैं उसको कैसे बढ़ाऊं, और दूसरा प्लेयर वो ये सोचता है कि जो मेरा लॉस हो रहा है मैं उसको कैसे कम करूं। तो ये दोनों अलग अलग कंसेप्ट्स के बेसिस पे यहाँ प्रिंसिपल, मतलब प्रिंसिपल का मतलब क्या है, एक प्लेयर की सोच मैक्सिमाइजिंग है, दूसरे प्लेयर की सोच मिनिमाइजिंग है। तो इसीलिए जिस प्लेयर की यानी प्लेयर ए की सोच जो मैक्सिमाइज करना है गेन को, उसको कहा जाता है Maximin principle. और जब प्लेयर बी जो कि सेफली खेलना चाहता है और लॉसेस को कम करना चाहता है, उसके प्रिंसिपल को नाम दिया गया है Minimax principle. सर ये तो थ्योरेटिकली भी साथ में हो गया। अब देखिए जरा, अब हम प्रैक्टिकली देखेंगे, अब हम प्रैक्टिकली ये देखेंगे कि इसको हम कैसे, अब हम प्रैक्टिकली ये देखेंगे कि इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। हमने पढ़ा Pure strategy मतलब जिसमें Saddle point होता है। Saddle point मतलब जो Minimax और Maximin जब इक्वल होते हैं, या मिनी मतलब कह लो Maximin वैल्यू Minimax वैल्यू के इक्वल होती है, तो उसको कहा जाता है Saddle point. अब प्रैक्टिकली निकालते हैं Saddle point किसे कहा जाता है। तो प्रैक्टिकली देखिए ज़रा, ये एक क्वेश्चन मैंने आपके सामने लिया है कि how to calculate the saddle point. Very very easy point है, ध्यान से समझिएगा। जैसे ये मैट्रिक्स, ये मैट्रिक्स आपको बना के दे दिया कि यहाँ पे प्लेयर ए है और ये प्लेयर बी है, ठीक है जी, और ये उनके आउटकम्स लिख दी गई जो आई हैं। अब ध्यान से समझो कि Saddle point कैसे निकाला जा सकता है। Saddle point निकालने के लिए हमने हर रो में से, पर्टिकुलर हर रो में से उसके मिनिमम नंबर लिख लिए। ध्यान से देखो, ए वन में माइनस टू आता है, ठीक है, minus one is more than minus two, right, तो माइनस टू आएगा, देन उसके बाद माइनस सिक्स आएगा, देन उसके बाद माइनस एट आएगा। तो मैंने मिनिमम जितने भी नंबर थे वो रो में लिख दिए। रो मिनिमा मतलब रो की लाइन में से मिनिमम वैल्यू उठानी है, हर रो की लाइन में से मिनिमम वैल्यू पिक करनी है। और कॉलम मैक्सिमा मतलब क्या होता है सर? कॉलम मैक्सिमा का मतलब है हर कॉलम में से मैक्सिमम नंबर। तो पहले कॉलम में maximum number minus one, second column में maximum number twenty and third column में मैक्सिमम नंबर माइनस टू। अब क्या अब, अब क्या करना है, बड़े ध्यान से सुनना। अब, अब मैं Maximin और Minimax principle करवा रहा हूँ आपको। अब मैं Maximin और Minimax principle करवा के ही Saddle point सॉल्व करवाऊंगा। देखिए जरा, Maximin और Minimax वैल्यू जब इक्वल हो जाएंगी, सर ये मिनिमा है तो ध्यान से सुनना, Maximin किसे कहते हैं? सर Maximin वैल्यू उसको कहते हैं जब हम मिनिमम नंबर में से मैक्सिमम नंबर को पिक करते हैं। ये तीन कौन से नंबर लिए हैं हमने, हर रो में मिनिमम नंबर, तो हर रो के मिनिमम नंबर में से मैक्सिमम नंबर को पिक करना is known as maximin number, maximin value, ठीक है जी। और हर कॉलम के मैक्सिमम लिस्ट में से, मैक्सिमम नंबर की लिस्ट में से मिनिमम वैल्यू को पिक करने की, पिक करना that is known as minimax value. मतलब मिनी आउट ऑफ मैक्सिमम और मैक्सिमम आउट ऑफ मिनिमम। तो जब हम maximum value out of minimum निकालेंगे तो Maximin बन जाएगा, और Minimax आउट ऑफ Maximin निकालेंगे तो उसमें वो चीज़ Minimax बन जाएगी। क्लियर हो गया। और इसी वजह से अब चेक करो कि क्या जो Minimax वैल्यू है और Maximin वैल्यू है वो बराबर है। यस सर, वो बराबर है। मतलब रो के मिनिमम लाइन में से मैक्सिमम नंबर लेना है और कॉलम की मैक्सिमम लाइन में से मिनिमम नंबर लेना है, और अगर ये दोनों नंबर सेम आ गए तो उसको हम कहेंगे कि आपके पॉइंट में, मतलब आपके गेम में क्या है, Saddle point एग्जिस्ट कर रहा है। आपकी गेम में क्या है, Saddle point एग्जिस्ट कर रहा है। तो इसका मतलब maximin is equal to minimax हो गया। तो एक चीज़ याद रखना कि जब भी Saddle point एग्जिस्ट करेगा तो आपके गेम की वैल्यू भी वही मानी जाएगी जो Saddle point की वैल्यू होगी, यानी जो Maximin और Minimax की वैल्यू आएगी वही Saddle point की वैल्यू आएगी, और अगर Saddle point की वही वैल्यू आएगी तो वैल्यू ऑफ गेम भी वही होगी। तो सारी चीज़ें minus two minus two minus two आ जाएंगी, क्योंकि Saddle point का होना मतलब वैल्यू ऑफ गेम उसके बराबर है। अब आपसे कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्लेयर ए ने कौन सी स्ट्रेटेजी इस्तेमाल करी और प्लेयर बी ने कौन सी स्ट्रेटेजी इस्तेमाल करी। अब आप चेक करिए कि बी के लाइन में कब आपको माइनस टू मिला, सर थर्ड में, मतलब कॉलम नंबर थर्ड। तो प्लेयर बी के लिए कॉलम नंबर थर्ड यानी बी थ्री ऐसा कॉलम है जिसमें वो अगर वो बी थ्री स्ट्रेटेजी इस्तेमाल करेगा तो वो सेम लेवल पे जाएगा जहां पे ए आ रहा है, और सिमिलरली ए अपनी फर्स्ट स्ट्रेटेजी जब इस्तेमाल करेगा तो गेम में Saddle point एग्जिस्ट हो जाएगा। मतलब कब Saddle point एग्जिस्ट होगा, जब प्लेयर ए अपनी ए वन स्ट्रेटेजी इस्तेमाल करेगा और जब प्लेयर बी अपनी बी थ्री स्ट्रेटेजी इस्तेमाल करेगा, तब Maximin और Minimax वैल्यू बराबर हो जाएंगी और गेम में और वैल्यू ऑफ गेम सेम आ जाएगी, यानी एक तरीके से कह लो गेम में Saddle point एग्जिस्ट हो जाएगा। ठीक है जी। एक छोटा सा अगला क्वेश्चन भी देख सकते हो, मेरे ख्याल से ज़्यादा आपको समझाने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं एक और तरीका बताने लगा हूँ अब आपको कि इसको सॉल्व करने का एक और तरीका है Saddle point को सॉल्व करने का। ज़रा देखिए, एक और तरीका है Saddle point को सॉल्व करने का जो मैं आपको करवाने वाला हूँ। लेट अस टेक, क्या करना है, जो भी मतलब ये मिनिमा मैक्सिमम लिखने की बजाय आप ऐसा भी कर सकते हो कि जो रो है, जो रो है उसमें जो मिनिमम नंबर आपको हाईलाइटेड हो रहा है, मिनिमम नंबर कौन कौन सा हाईलाइटेड हो रहा है, एक ये वाला।
और एक ये वाला, राइट। इसमें तो दो नंबर मिनिमम आ रहे हैं ना, तो दोनों के ऊपर सर्कल लगा देना है। जो नंबर मिनिमम नजर आ रहा है उसके ऊपर सर्कल लगा देना है। ऐसे ही सेकंड रो में मिनिमम नंबर कौन सा है, ये टू है, और थर्ड रो में मिनिमम नंबर कौन सा है, ये वाला वन है। तो सर्कल लगा दिया मैंने। अब कॉलम में जो मैक्सिमम नंबर आपको मिलेगा, हर कॉलम में जो मैक्सिमम नंबर आपको मिलेगा उसके ऊपर आपने बॉक्स बना देना है। क्या बना देना है, बॉक्स, राइट। तो ए मतलब बी वन कॉलम में मैक्सिमम नंबर कौन सा है, ये वाला और ये वाला। मैक्सिमम नंबर दो है, मैक्सिमम नंबर दो है। सिमिलरली यहाँ पे क्या है, फाइव, और यहाँ पे क्या है, फोर। तो क्या सर आपको एक चीज़ कॉमन नज़र आ रही है? क्या सर ये कॉमन नज़र आ रही है कि जिस जिस सर्कल के ऊपर से मतलब बॉक्स बन गया, यानी बॉक्स और सर्कल जिस नंबर पे बन गए एक साथ, उस नंबर को क्या कहा, क्या कहा जाएगा, आपका Saddle point. आप देख सकते हो कि टू के ऊपर बॉक्स बन गया, टू के ऊपर ही सर्कल बन गया, चाहे वो कोई भी नंबर है, मैं ये नहीं कहूँगा, चाहे वो कोई भी नंबर है, दोनों में से बन तो टू ही रहा है ना, मतलब Saddle point तो टू ही बन रहा है ना, Saddle point कोई टू और थ्री तो नहीं बन रहा, वो बन भी नहीं सकता क्योंकि सेम नंबर ही तो Saddle point होगा। तो Saddle point टू ही रहेगा। तो टू चाहे ए वन में आ रहा है, ए टू में आ रहा है, answer is two, yes sir. तो Saddle point टू बनेगा, वैल्यू ऑफ गेम भी इसकी क्या कहलाई जाएगी, टू कहलाई जाएगी। और अगर आपने एक्चुअली में स्ट्रेटेजीज का पता करना है तो उसको एग्जैक्टली पता करने के लिए क्या कहोगे कि कॉलम फर्स्ट और रो नंबर फर्स्ट, ठीक है। आप रो नंबर सेकंड भी कह सकते हो, आप इसको भी मतलब इसको भी ले सकते हो, यानी इसमें दो दो स्ट्रेटेजीज बनेगी, इसमें आपकी दो दो स्ट्रेटेजीज बनेगी। मैं बताता हूँ कैसे, ज़रा ध्यान से देखिएगा, ज़रा ध्यान से देखिएगा। इसमें जो स्ट्रेटेजीज आपने लिखनी है, ये देखिए, इसमें जो आपने स्ट्रेटेजीज लिखनी है, प्लेयर ए की स्ट्रेटेजी क्या बनेगी सर, प्लेयर ए ने ये वाली भी बनेगी और ये वाली भी बनेगी स्ट्रेटेजी, ये वाली भी बनेगी स्ट्रेटेजी, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो प्लेयर ए की दो स्ट्रेटेजीज हैं, ए वन और ए टू, ठीक है जी। और प्लेयर बी की भी एक, मतलब प्लेयर बी की सिर्फ एक स्ट्रेटेजी है, उसके जो दोनों नंबर एग्जिस्ट हो रहे हैं वो फर्स्ट वाली लाइन में एग्जिस्ट हो रहे हैं, तो जो प्लेयर बी है उसके लिए सिर्फ एक ही स्ट्रेटेजी है। ए प्लेयर चाहे अपनी ए स्ट्रेटेजी इस्तेमाल, फर्स्ट स्ट्रेटेजी इस्तेमाल करे या सेकंड स्ट्रेटेजी इस्तेमाल करे, उसका आंसर बराबर ही आएगा जो बी अपनी एक स्ट्रेटेजी इस्तेमाल करेगा, ये कहने का मतलब है, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप Saddle point अपना निकालते हो। तो Saddle point एग्जिस्ट हो गया, Saddle point का पता चल गया होगा आपको। अब प्योर स्ट्रेटेजी हो गया। Coming to the mix strategy, तो बहुत सिंपल सा मेथड है, मतलब बहुत सिंपल सी स्ट्रेटेजी का मीनिंग है। जो प्योर स्ट्रेटेजी का मीनिंग क्या था, जब गेम में Saddle point होगा तो समझो वो क्वेश्चन कौन सा है, प्योर स्ट्रेटेजी का। जब गेम में कोई Saddle point नहीं होगा तो उस गेम को क्या कहा जाएगा, यानी उस गेम को डन, मतलब उस गेम को सॉल्व करने के लिए किस स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल किया जाएगा, Mixed strategy का इस्तेमाल किया जाएगा। और Mixed strategy में आप पांच तरह के अलग-अलग मेथड से अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। और फर्स्ट मेथड आज हम डिस्कस करेंगे जिसका नाम है ODDS method, जिसका नाम है ODDS method. तो चलिए ज़रा ODDS method की तरफ बढ़ते हैं। हाँ जी, तो देखिए अब ODDS method इस तरीके से कवर होता है। ऑड मेथड भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ऑड मेथड की बताता हूँ। ऑड मेथड दो कंडीशन के बेसिस पे आपको यूज़ करना है। नंबर वन, जब आपका मैट्रिक्स टू बाई टू का होगा। सर टू बाई टू का मतलब क्या होता है? जिसमें दो रोज होती हैं और दो ही कॉलम होते हैं, यानी दो ही आपकी रोज हैं और दो ही आपके कॉलम हैं, तो उसको कहा जाता है टू बाई टू का मैट्रिक्स। यानी जब टू बाई टू का मैट्रिक्स होगा ओनली देन आप ऑड मेथड लगा सकते हो। लेकिन और दूसरी चीज जो है वो क्या है कि ऑड मेथड तब लगेगा जब गेम में Saddle point एग्जिस्ट नहीं करेगा, जब गेम में Saddle point एग्जिस्ट नहीं करेगा। जब गेम में Saddle point नहीं है प्लस टू बाई टू का मैट्रिक्स है, ओनली देन आप Mixed strategy में सबसे पहला मेथड ऑड मेथड लगाओगे। ठीक है जी। और ऑड मेथड कैसे करते हैं, let us look on it. सबसे पहली चीज क्या करना है, बड़े ध्यान से समझिएगा। जो भी आपका फर्स्ट रो का आंसर आएगा, मैं सिर्फ ऑड समझाने लगा हूं, आपने इस तरीके से सबसे पहले क्या लिखना है, ऑड्स लिखने हैं यहां पे और यहां पे, रो साइड के ऑड्स और कॉलम साइड के ऑड्स। ठीक है, सबसे पहले ध्यान से सुन लो, पहली रो का जो आंसर होगा, पहली रो का जो आंसर होगा वो सेकंड वाले रो के आगे लिखा जाएगा और सेकंड रो का जो आंसर होगा वो पहले वाले कॉलम के, ओ, पहली वाली रो के आगे लिखा जाएगा। सिमिलरली पहले कॉलम का जो आंसर है वो सेकंड कॉलम के आगे और सेकंड कॉलम का जो आंसर है वो फर्स्ट कॉलम के आगे, यानी इस जगह लिखा जाएगा। सर आंसर क्या लिखा जाएगा वो भी सुन लीजिए। हमेशा आपने हर रो या हर कॉलम में बड़ी वैल्यू में से ही छोटी वैल्यू को माइनस करना है। आपने माइनस करना है, लेकिन हमेशा क्या करना है, बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू, इसका मतलब माइनस का साइन इग्नोर हो जाएगा। माइनस अगर हुआ भी तो वो माइनस माइनस प्लस बन जाएगा। तो मतलब क्या है मेरा कि जब भी आपने करना है आंसर क्या लिखना है, बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू माइनस करके पहली रो का आंसर सेकंड के आगे, सेकंड का आगे सेकंड का आंसर पहले के आगे, पहले कॉलम का आंसर सेकंड कॉलम के आगे, सेकंड कॉलम का आंसर पहले कॉलम के आगे। ठीक है जी। तो क्या बन गया आपका, सिक्स में से फोर चले गए टू आ जाएगा, फाइव में से फोर चले गए वन आ जाएगा, दैट्स इट। सिमिलरली सिक्स में से फोर चले गए टू इस जगह लिख दिया जाएगा, फाइव में से फोर चले गए वन इस जगह लिख दिया जाएगा।
आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हो गई, राइट। तो अब क्या करना है सर, ऑड लिख लिए, ऑड लिख लिए। अब अगला काम सबसे पहले वैल्यू ऑफ गेम निकालना सीखिए। अब अगला काम अग, सबसे पहले वैल्यू ऑफ गेम निकालना सीखिए, तभी बात बनेगी। अगर आप वैल्यू ऑफ गेम निकालोगे सबसे पहले, फिर स्ट्रेटजीज निकालना सिखाऊंगा आपको। तो वैल्यू ऑफ गेम कैसे निकालते हैं सर इस केस में, क्योंकि अब Saddle point तो है नहीं, क्योंकि अब Saddle point तो है नहीं, क्योंकि मैंने पहले कह दिया Saddle point नहीं होगा, तो Saddle point है ही नहीं। किसी ने अगर ध्यान दिया हो तो मैंने Saddle point से शुरू किया ही नहीं। वैसे अगर आप करके देखो तो सबसे पहले Saddle point करके देख लोगे कि सर सिक्स फोर फोर एंड फाइव। तो मैं अगर रो का मिनिमम लिखूँ यहाँ पे और कॉलम का मैक्सिमम उस जगह लिखूँ, इधर फोर आ जाएगा, इधर भी फोर आ जाएगा, और कॉलम के मैक्सिमम में इधर सिक्स आ जाएगा और इधर फाइव आ जाएगा। तो सारे नंबर डिफरेंट है, Maximin और Minimax दोनों अलग अलग हो जाएंगे, तो Saddle point एग्जिस्ट नहीं कर रहा। इस वजह से आपने ऑड्स बनाए और ऑड्स बनाकर अब आपने वैल्यू ऑफ गेम बनानी है। वैल्यू ऑफ गेम कैसे बनेगी, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। वैल्यू ऑफ गेम कहती है कि अगर आप प्लेयर ए की वैल्यू निकालना चाहते हो तो कैसे निकालोगे, या कोई भी आप वैल्यू ऑफ गेम निकालना चाहते हो तो कैसे निकालोगे। आप कॉलम नंबर वन ले लोगे, यानी बी वन आपने ले लिया, यानी कॉलम नंबर वन ले लिया, और कॉलम नंबर वन को रो के जो ऑड्स दिए हुए हैं, ठीक है, उसके साथ मल्टीप्लाई करके डिवाइडेड बाय ऑड का टोटल कर दो। कैसे मतलब सर, ध्यान से सुन लो, ये ये फॉर्मूला देखो ज़रा, मैंने क्या किया हुआ है। मैंने क्या किया हुआ है कि ये जो यहाँ पे सिक्स है, सिक्स को मल्टीप्लाई कर दिया है वन के साथ, दिख रहा है आपको, राइट, और ये वाले फोर को मल्टीप्लाई कर दिया है टू के साथ, और किस और से किया है, इधर वाले, इधर वाले, ठीक है जी। तो six is multiply by one and four is multiply by two, और दोनों को प्लस कर देना है आपस में। ये देखिए six is multiply by one plus four is multiply by two और डिवाइडेड बाय थ्री मतलब इन दोनों का total, divided by three means इन दोनों का टोटल, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ गेम निकालने का सिंपल सा तरीका क्या है, बी वन यानी कॉलम वन को इस ऑड के साथ और सेकंड कॉलम मतलब फर्स्ट कॉलम के सेकंड नंबर को भी इस इस सेकंड ऑड के साथ। तो जब हमने इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई किया और divided by total of odds किया तो मेरे पास आंसर क्या आ गया, फोर्टीन बाय थ्री। तो this is our value of game, this is our value of game. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई इतना बड़ा लेंथी क्वेश्चन नहीं है जो आपके पल्ले नहीं पड़ेगा, बहुत सिंपल सी चीज़ है, राइट। एक बार दोबारा सुन लो, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि ऑड मेथड क्या है। आपने पहली रो का आंसर सेकंड के आगे लिखा, सेकंड रो का आंसर पहले के आगे लिखा, पहले कॉलम का आंसर सेकंड कॉलम के आगे लिखा और सेकंड कॉलम का आंसर पहले कॉलम के आगे लिखा। ये तो आपको क्लियर हो गया होगा, राइट। तो जब आपने ये नंबर लिख दिया, वैल्यू ऑफ गेम क्या निकालोगे, पहले कॉलम मल्टीप्लाई बाय रो का ऑड पहला, मतलब पहले रो का ऑड ले लेना है, सेकंड मतलब फर्स्ट कॉलम का second number multiply by odd number second ले लेना है। तो मल्टीप्लाई और इन दोनों को प्लस करके डिवाइडेड बाय थ्री करना है, आपके पास क्या निकल के आ जाएगा, वैल्यू ऑफ गेम निकल के आ जाएगी। यानी इन दोनों नंबर को पहले को इसके साथ और सेकंड वाले को सेकंड के साथ मल्टीप्लाई करके दोनों को प्लस करना है, प्लस और मतलब डिवाइडेड बाय दोनों, मतलब दोनों ODDS का टोटल करके डिवाइड बाय थ्री कर देना, मतलब डिवाइडेड बाय ऑड का टोटल कर देना है, तो वैल्यू ऑफ गेम आपके पास निकल आएगी। आप चाहो तो इस तरीके से भी निकाल सकते हो, पहली रो ले ली, मतलब अगर रो ले रहे हो तो फिर इस तरीके से करना पड़ेगा आपको, मतलब फिर नीचे वाले ODDS का इस्तेमाल करना पड़ेगा आपको, ठीक है। जब आप पहले कॉलम का इस्तेमाल कर रहे हो तो नंबर्स को इसके साथ मल्टीप्लाई करना है, मतलब और अगर आप पहली रो के थ्रू भी आंसर निकालोगे तो सेम आंसर आएगा, यानी इसको भी इसके साथ निकालोगे मल्टीप्लाई करके और डिवाइड बाय ऑड का टोटल करके तो आंसर बिल्कुल सेम आएगा, आंसर बिल्कुल सेम आएगा, ठीक है जी। तो ये होता है ऑड मेथड। तो ये क्या है आपका ऑड मेथड। तो अब ध्यान से समझिए, सेकंड एक और क्वेश्चन करवा के आपको ऑड मेथड कंप्लीट करवाता हूँ। जैसे लिखा हुआ है two player A and B match coins, उनके पास दोनों से, दोनों के पास सेम कॉइन है। इफ द कॉइन मैच, अगर दोनों कॉइन का टोटल, दोनों कॉइन सेम आते हैं, ठीक है, मतलब इधर भी हेड है उधर भी हेड है, इसका मतलब जो ए प्लेयर है वो दस रुपए जीत जाएगा। सेकेंड केस इज, अगर कॉइन के दो साइड होती है ना, हेड हेड आ गया तो ए जीत जाएगा, दैट इज टेन रुपीज। लेकिन अगर कॉइन मैच नहीं होता, यानी बी प्लेयर ने उछाला तो उसका टेल आया, ए ने उछाला तो उसका हेड आया, दोनों का मैच नहीं हुआ, तो उस केस में बी जीत जाएगा। मतलब अगर सेम आया तो ए जीत जाएगा, अगर डिफरेंट आया तो बी जीत जाएगा। लेकिन याद रखना, जब हमने मैट्रिक्स बनाना है ना, टू बाई टू का बनेगा क्योंकि हेड और टेल दो ही तो चीजें हैं। जब हमने मैट्रिक्स बनाना है तब सिर्फ एक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाएगा, ए या बी के। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर ए फर्स्ट टाइम जीत गया तो जब बी जीता है ना, तो इसका मतलब बी नहीं जीता, ए हारा है। I mean to say that A हारा है। कैसे सर, मतलब देखें जरा। इसका मतलब है कि जब ए का हेड आया और बी का भी हेड आया तो ए, ए जीत गया। कितने रुपए जीता ए? प्लस टेन रुपीज। कितने रुपए जीता ए? दस रुपए, राइट। सिमिलरली जब ए का हेड आया और बी का टेल आया, अब यहां से हेड आया और इस तरफ टेल आया, मतलब बी ने उछाला तो उसका टेल आया, मैंने उछाला यानी हेड ने मतलब ए ने उछाला तो हेड आया, दोनों डिफरेंट आए। अब ए हार गया, मतलब बी जीतने का मतलब है ए हार गया। हमने सिर्फ ए के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, बी के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखना, सिर्फ एक की जगह से देखना है बस। तो ए तो हार गया ना, इसका मतलब अब ए कितने हारा, जितने बी जीता होगा, यानी पे ऑफ मैट्रिक्स मैंने बताया था, राइट। तो माइनस टेन कितना आ जाएगा, माइनस टेन, हारेगा मतलब माइनस में। नेक्स्ट, अब सेम चीज हेड टेल और हेड है तो डिफरेंट ही ना, तो कितने रुपए हार गया है ए, कितने रुपए हार गया, दस रुपए। लेकिन अब यहाँ टेल और उधर भी टेल, इसका मतलब दोनों तरफ सेम कॉइन आ गया, इसका मतलब क्या हुआ कि ए दस रुपए जीत गया। तो ten minus ten minus ten and ten, ये आपका मैट्रिक्स बन जाएगा। कैसे, सेम आया तो हेड पॉजिटिव, मतलब टेन रुपीज पॉजिटिव में आ जाएंगे, अगर डिफरेंट आया तो टेन रुपीज नेगेटिव, इसलिए क्योंकि ए हार गया, क्योंकि ए हार गया। हमने सिर्फ एक पॉइंट ऑफ प्लेयर से देखना है। अब इसको ODDS निकाल दीजिए फटाफट, आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा।
ODDS निकालने का तरीका बता चुका हूं, लेकिन इसमें अब ध्यान से समझिएगा जो मैंने पहले क्वेश्चन में पॉइंट बताया। पहली रो का आंसर सेकंड रो के आगे लिखना है, लेकिन सर टेन में से टेन माइनस नहीं करने हैं, माइनस माइनस प्लस होता है तो माइनस माइनस प्लस मैंने बताया था, माइनस को इग्नोर करना है, ये चीज़ बताई है ऊपर मैंने, राइट। सिमिलरली टेन माइनस टेन नहीं, माइनस माइनस प्लस यानी ट्वेंटी हो जाएगा, इधर भी ट्वेंटी हो जाएगा और उधर भी ट्वेंटी हो जाएगा, राइट सर। तो बस अब जल्दी से वैल्यू ऑफ गेम निकाल दीजिए। तो वैल्यू ऑफ गेम कैसे निकलेगी सर? हमें पता है कि एच वाली लाइन ले लेनी है, राइट। तो फॉर्मूले इक्वेशन क्या बनेगी आपकी, इक्वेशन क्या बनेगी आपकी, ये देखिए ज़रा, टेन इज मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी, पहली लाइन को जब ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दिया plus minus ten is multiply by twenty is overall divided by twenty, twenty और कितने हो गए टोटल फोर्टी। तो वैल्यू ऑफ गेम कितनी आ जाएगी, दो सौ माइनस दो सौ इज डिवाइडेड बाय फोर्टी। तो मतलब क्या आया आंसर, मतलब क्या आया आंसर, जीरो डिवाइडेड बाय फोर्टी, मतलब answer is zero, answer is zero. तो वैल्यू ऑफ गेम क्या आ गई, जीरो आ गई। वैल्यू ऑफ गेम क्या आ गई, जीरो आ गई। ठीक है जी, आई होप कैसे किया मैंने वो आपको एक बार जस्ट रिपीट करवा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। मैंने वैल्यू ऑफ गेम इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया, यानी इसके साथ, राइट। यानी नीचे वाले प्लेयर को सेकंड के साथ, फर्स्ट वाले प्लेयर मतलब पहले नंबर को पहले ऑड के साथ, तो डिवाइडेड बाय इस ऑड का टोटल जब आप कॉलम ले रहे हो। लेकिन अगर आप रो लेते, अगर आप रो वाली लाइन लेते तो फिर नीचे वाले ऑड के साथ मल्टीप्लाई करना था। ठीक है जी, ये मतलब है इस चीज़ का। तो आंसर सेम आएगा। अब याद रखना, जब वैल्यू ऑफ गेम जीरो आती है उस गेम को फेयर गेम कहा जाता है गेम थ्योरी के अंदर। आई होप ये चीज़ भी आपको क्लियर हो गई होगी। अब जल्दी से क्या करना है सर, ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया, आंसर भी आपको क्लियर हो गया, स्ट्रेटजीज निकाल दीजिए फटाफट। स्ट्रेटजीज I know अब आपको क्लियर हो गई होंगी। ट्वेंटी डिवाइडेड बाय क्या आएगा सर, पहले में ट्वेंटी आउटकम है तो टोटल कितना है फोर्टी, ट्वेंटी आउटकम है तो टोटल कितना है फोर्टी, ट्वेंटी आउटकम है तो ट्वेंटी टोटल कितना है फोर्टी, तो इधर भी कितना आ जाएगा ट्वेंटी डिवाइडेड बाय फोर्टी। इसको रिड्यूस कर दो तो वन बाई टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा वन बाई टू। इसको रिड्यूस कर दिया तो वन बाई टू, उनको रिड्यूस कर दिया तो one by two, one by two आ जाएगा, आपकी स्ट्रेटजीज आ जाएंगी। और टोटल क्या आ जाएगा वन के बराबर, टोटल क्या आ जाएगा वन के बराबर। दैट्स इट। ये है आपका ऑड मेथड। अब जल्दी से ये क्वेश्चन अपनी प्रैक्टिस के लिए कर लेना, आंसर आपके सामने है, आंसर आपके सामने है। ये क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जल्दी ही जल्दी चाहिए। ठीक है जी, तो सॉल्व करके मुझे बताना आंसर्स आ गए हैं कि नहीं आए हैं, सेम आया कि नहीं आया, एक बार जरूर कमेंट करके बताना। ठीक है दोस्तों, तो आई होप आपको ऑड मेथड और Saddle point इस गेम थ्योरी का पार्ट सबसे पहला बेसिक पार्ट क्लियर हो गया होगा। हो गया है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। और अगर कोई भी notes आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पे आप ले सकते हैं किसी भी commerce सब्जेक्ट से regarding. Thank you so much, have a very nice day.